सभी को सादर जय जिनेंद्र। आज स्वतंत्रता दिवस है। आज हम सब बड़े उल्लास के साथ यह पर्व मना रहे हैं। जिस भारत देश की राजधानी दिल्ली के लाल किले को अंग्रेज़ों ने भेद कर पूरे भारतवर्ष पर शासन किया था, पूरा हिंदुस्तान उस समय अंग्रेजी हुकूमत का गुलाम था, किंतु वह अंग्रेजी सरकार ज़्यादा दिन तक हम पर शासन नहीं कर सकी, हमें दासता की बेड़ियों में नहीं जकड़ सकी और सभी भारतवासियों ने अपने अपने दिलों में आज़ादी की भावना जगाकर आज ही के दिन 15 अगस्त 1947 को दिल्ली का लाल किला उनसे मुक्त कराया था। इसीलिए स्वतंत्र होने की खुशी क्या होती है, यह आज हर भारत के कोने-कोने में मनाए जा रहे जश्न से साफ पता चलता है। इस स्वतंत्रता के जश्न को मनाते समय एक बात विचारणीय है कि बाहर में तो अंग्रेज़ों ने किले को जीत लिया था, लेकिन अंतर में हमारा जो प्रदेशत्व रूपी किला है वह तो ऐसा है जिसे आज तक ना तो कोई भेद पाया है और ना ही कोई भेद सकता है। निज प्रदेशत्व रूपी किला है जो कभी ना किसी से विदा है, कर्म आदि भी रहते बाहर, बैठ पाए कदापि न अंदर। अरे भाई, जब तुम्हारा प्रदेशत्व किला कोई भेद ही नहीं सकता तो फिर तुम क्यों परतंत्रता का जीवन जी रहे हो? क्यों स्वतंत्र होकर भी परतंत्र बन रहे हो? आहा, परतंत्र का एक ही कारण हो सकता है और वह है अपने ज्ञान रूपी किले को अज्ञानता बस दूसरों के अधीन कर देना। बस यही भूल अनादिकाल से हम करते आए हैं। सेवा पर के भेद को भूलकर, पुद्गल को अपना मानकर, कर्तृत्व के भार को लिए झूठी प्रशंसा के लोभ में आकर हमने अपने आप को पर को सौंप दिया और इसीलिए हम इस भव वन में भ्रमण करते हुए गुलामी का जीवन जी रहे हैं।
लेकिन अब जब महापुण्योदय से हमें यह सुनने समझने को मिला है कि यह परतंत्रता हमारा स्वरूप नहीं, मैं तो अनंत शक्तियों का धारक, अनंत गुणों की खान, अनंत वैभव का स्वामी, स्वतंत्र भगवान आत्मा हूँ और गहराई से विचार करूं तो मैं तो सदा स्वतंत्र ही था, बस मैं स्वतंत्र हूँ ऐसा मानना है तथा आज तक जिस पर द्रव्य को अपना मानकर परतंत्र हो रहा था उस मान्यता को त्याग कर सम्यक पुरुषार्थ करके उस परतंत्रता से बाहर निकलकर स्वतंत्रता की तरफ सत कदम बढ़ाना है। कर्तृत्व के बोझ से अब तक बहुत परतंत्र रह लिया, लेकिन अब तो अपने ज्ञाता दृष्टा स्वरूप को लक्ष्य में लेकर ज्ञाता रूप ही रहकर अपने स्वतंत्र स्वरूप में रमना है। अपनी स्वतंत्र सत्ता सिद्ध दशा को प्राप्त कर अनंत काल के लिए स्वतंत्र ही होना है एवं अपने स्वतंत्र स्वरूप में रमने का ही प्रतिपल आनंद भोगना है। तब कहीं जाकर मेरा हर दिवस स्वतंत्रता दिवस कहलाएगा। आज के इस राष्ट्रीय पर्व पर आओ हम सभी ये संकल्प लें कि हम सब हम सभी भी स्वतंत्र स्वरूप की आराधना कर इस मनुष्य भव का हर दिवस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाएंगे। सभी जीव स्वतंत्र ज्ञायक स्वभाव का आराधन कर अनंत काल के लिए स्वतंत्र स्वरूप में लीन होकर स्वाधीन हों। इसी मंगल भावना के साथ सभी को सादर जय जिनेंद्र। इसी भावना को लिए हम सब अपने स्वतंत्र स्वरूप को जानें समझें, तभी स्वतंत्रता दिवस मनाना सार्थक होगा। ऐसी और विचारों को सुनने के लिए यह चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करना ना भूलें और अधिक से अधिक शेयर करके धर्म प्रभावना में सहयोगी बनें।